Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करेंगे about the concept of registration in GST. तो gst में जो registration का पार्ट है आ, उस पर क्या क्या चीज़ें आपको फोकस करनी है वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे और रूल्स भी रिवाइज करवाता हूँ एग्जैक्टली कि कौन से रूल्स है Registration Under GST पे और कैसे टाइप के क्वेश्चंस इसमें आपको पेपर में पूछे जा सकते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो subscribe का बटन दबाइए, because ऐसे ही LAST MINUTE REVISION videos आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं और ऐप भी डाउनलोड आप कर सकते हैं, उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों के लिए है। तो सबसे पहले अगर हम Registration Under GST की बात करें तो जो भी पर्सन्स लायबल है registration के लिए, जो भी पर्सन्स लायबल है registration के लिए, उनके लिए सेक्शन आपको याद रखना है, सेक्शन 22 है। सेक्शन 22 क्या कहता है कि कौन से लोग registration के लिए लायबल होंगे, gst के परव्यू में कौन से लोग आएंगे। तो सबसे पहली चीज हम इसमें डिस्कस करते हैं, नंबर फर्स्ट जो है कि ऐसे लोग जो सप्लाई करते हैं गुड्स का, तो जो भी लोग गुड्स का सप्लाई करते हैं उनके लिए कुछ लिमिट्स है, वो आपको ध्यान रखनी है। तो जो भी सप्लायर ऐसे है जो एंगेज है गुड्स के सप्लाई करने में, और अगर गुड्स के सप्लाई की हम बात करें तो इसमें दो चीजें आती है। नंबर फर्स्ट जो इसमें लिमिट है दैट इज 20 लैक्स का लिमिट, और नंबर सेकंड जो इसमें लिमिट है दैट इज 40 लैक्स का लिमिट। अभी बहुत सारे कंफ्यूजन्स होते हैं कि एग्जैक्टली 40 लैक्स की लिमिट किसको अप्लाई करनी है एंड 20 लैक्स की लिमिट किसको अप्लाई करनी है। ध्यान से सुने, काफ़ी सिंपल चीज़ है। हमको याद क्या रखना है, हमको याद ये रखना है कि किसी भी सप्लायर का, जो भी बंदा गुड्स का सप्लाई कर रहा है, उसका एग्रीगेट टर्नओवर, उसका एग्रीगेट टर्नओवर, और now what is this aggregate turnover, that also we will be discussing. तो एग्रीगेट टर्नओवर जो है, ये एग्रीगेट टर्नओवर 40 लैक्स की लिमिट होगी या 20 लैक्स की लिमिट होगी। तो अगर किसी का भी एग्रीगेट टर्नओवर 40 लैक्स से ऊपर क्रॉस करेगा तो उसे registration करना कंपलसरी होगा। सिमिलरली अगर 20 लैक्स की लिमिट क्रॉस करेगा तो उसे registration करना कंपलसरी होगा। तो एग्जैक्टली हमें अभी ये देखना है कि 40 लैक्स की लिमिट किसको अप्लाई होती है, 20 लैक्स की लिमिट किसको अप्लाई होती है। तो सबसे पहली चीज़ है, ये आप अपने पास नोट डाउन करके रखें, कुछ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है, ठीक है, ऐसे कुछ स्टेट्स जिनको स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स का दर्जा दिया गया है, और ये स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स की अगर हम बात करें तो इनको जो है, इनको लिमिट कितनी अप्लाई होती है, इनको लिमिट अप्लाई होती है 20 लैक्स की। अब ये 20 लैक्स की जो लिमिट इनको अप्लाई होती है, इसमें कौन से कौन से स्टेट्स आते हैं, तो आपको याद क्या रखना है, इसमें सबसे पहला स्टेट आता है अरुणाचल प्रदेश, फिर सेकंड आता है मणिपुर, ये सब अपने पास लिख के रखे, ये रिवाइज करना आपको बाद में। मणिपुर के बाद आता है मेघालय, मेघालय के बाद आता है मिजोरम, मिजोरम के बाद आता है नागालैंड, नागालैंड के बाद आता है पुडुचेरी, पुडुचेरी के बाद आता है सिक्किम, सिक्किम के बाद आता है तेलंगाना, तेलंगाना के बाद आएगा त्रिपुरा, एंड त्रिपुरा के बाद आता है उत्तराखंड, उत्तराखंड। तो ये ऐसे स्टेट्स है जो आपको ध्यान रखने हैं for registration under GST. And ऐसे लोग जो सिर्फ और सिर्फ सप्लाई कर रहे हैं गुड्स का, अगर ऐसे लोग जो गुड्स का सप्लाई कर रहे हैं और उनका अगर aggregate turnover, uh, special category states अगर रहेगा तो 20 लाख से ऊपर अगर क्रॉस करता होगा तो ही उनको gst registration करना कंपलसरी या मैंडेटरी है, अदरवाइज उनको gst registration करना कंपलसरी या मैंडेटरी नहीं है। ये आपको ध्यान रखना है। पहला point, special category states, those who are supplying only goods, we will remember the limit of 20 lakhs for special category states. And बाकी के जो स्टेट्स रहेंगे, हम यहाँ पे लिखते हैं रेस्ट ऑफ इंडिया, तो बाकी के जो भी स्टेट्स रहेंगे उसके लिए आपको लिमिट क्या याद रखनी है, उसके लिए आपको लिमिट याद रखनी है 40 लाख रुपीस। तो 40 लाख से ऊपर जाएगा तो आपको क्या करना है, gst registration कंपलसरी हो जाएगा, और 40 लाख से नीचे जाएगा तो gst registration उनके लिए मैंडेटरी नहीं होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो लोग गुड्स सप्लाई करते हैं उनके बारे में तो हमने सीख लिया, तो अभी ये सीखते हैं कि जो लोग गुड्स सप्लाई नहीं करते, जो लोग सर्विसेज देते हैं, तो अगर हम सर्विसेज की बात करें तो सर्विसेज के बारे में डिस्कस करते हैं, बिकॉज, uh, gst दो एक्ट को हम अगर साथ में करें तो दैट इज gst गुड्स का भी है और इसमें सर्विसेज का भी है। तो goods and services tax act जो पास हुआ था 2017 ईयर में, और जिसमें CGST, SGST, IGST ऐसे तीन कंसेप्ट्स है। तो अभी हम सर्विसेज के बारे में डिस्कस करेंगे। सर्विसेज के लिए आपको सबसे पहली लिमिट याद रखनी है, सब सर्विसेज के लिए आपको लिमिट क्या याद रखनी है, 10 लैक्स, और उसके बाद आपको सेकंड पार्ट याद रखना है 20 लैक्स। जैसे अभी हमने 40 और 20 सीखा, 20 for special category and 40 for rest of the world. Similarly अगर हम यहाँ पे देखें सर्विसेज के लिए, तो सर्विसेज में, अ, अगर हम स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स की बात करें तो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में आएगा मणिपुर, फिर मिजोरम, फिर नागालैंड, फिर त्रिपुरा। ठीक है, ये आपको स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स याद रखने हैं फॉर सर्विसेज। एंड इनके लिए कितना लिमिट बन जाएगा? इनके लिए लिमिट बनेगा टेन लैक्स। अगर इन स्टेट्स में अगर कोई सर्विस दे रहा है और उसका अगर एग्रीगेट टर्नओवर टेन लैक्स से ऊपर जाएगा तो ही उसको gst registration करना कंपलसरी है, अदरवाइज नहीं है। और अगर हम इन स्टेट्स को छोड़ के बात करें तो that will be rest of India. तो रेस्ट ऑफ इंडिया की अगर हम बात करें तो रेस्ट ऑफ इंडिया में क्या आता है, बाकी के स्टेट्स आएंगे, उनके लिए आपको क्या याद रखना है, उनके लिए आपको लिमिट याद रखनी है ट्वेंटी लाख रुपीस। तो बहुत ही सिंपल पार्ट है। बहुत सारे कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को होते हैं कि gst registration में हमको करना क्या है, gst registration में लिमिट्स कैसी लेनी है। तो this is the basic, uh, part of GST registration. Section twenty two में कवर होता है और इसमें एक कंसेप्ट आता है एग्रीगेट टर्नओवर, अभी वो भी बता देता हूँ। देखो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है एग्रीगेट टर्नओवर, उसका ट्वेंटी लैक्स या फोर्टी लैक्स का कंसेप्ट जो अभी हमने डिस्कस किया, लेकिन ये एग्रीगेट टर्नओवर होता क्या क्या है वो ध्यान रखो। तो एग्रीगेट टर्नओवर में सबसे पहली चीज आती है टैक्सेबल सप्लाईज। ठीक है, आपके क्वेश्चन में अगर टैक्सेबल सप्लाईज है तो वो भी आपका एग्रीगेट टर्नओवर का ही पार्ट है। दूसरा अगर हम बात करें तो दूसरा इसमें आता है एग्जेम्प्ट सप्लाईज। ठीक है, exempt supplies is also a part of your aggregate turnover. तीसरा जो इसमें आता है, इसमें एक्सपोर्ट्स भी आता है, तो exports are also part of your aggregate turnover. उसके बाद आता है इंटर स्टेट सप्लाईज। ठीक है, इंटर स्टेट सप्लाईज मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में अगर हमने सप्लाईज किया तो that is inter state supplies. अगर हम इन सभी को ऐड कर ले तो हमको क्या मिलेगा, तो हमको मिलेगा एग्रीगेट टर्नओवर। तो एग्रीगेट टर्नओवर होता क्या है? Aggregate turnover is nothing but it is a combination of taxable supplies plus exempt supplies plus exports plus inter state supplies. ये सारी चीजें अगर आप ऐड कर लेते हो तो आपको मिल जाएगा एग्रीगेट टर्नओवर। तो ये है आपका बेसिक registration का, because registration में एक ही चीज आपको ध्यान रखनी है, वो है लिमिट्स। तो किसके लिए क्या लिमिट रहेगा वो आपको ध्यान रखना है। आई होप कि आपको इसमें से registration की बेसिक चीज़ें क्लियर हुई है। अगर आपको ये बेसिक चीज़ें क्लियर हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, ताकि इसके ऊपर क्वेश्चंस कैसे पूछे जा सकते हैं वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हो तो subscribe कर ले, बिकॉज ऐसे ही LAST MINUTE REVISION videos आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। Thank you very much, bye bye, take care.